गोड़ मॉनिंग इश्वेंट्स वेलकम टुलेंग क्लास क्लास सेवन्थ सब्जक जी के चेप्टर टू नो मोर एवाउट प्लांट्स देखिए पिछली क्लास में हमने एड़ तक सॉलो करवा देते अब 9 से देखिए वीनस फ्लाइट ट्रेप इस एन एग्जाम्पल ऑफ इ विसकम इस दा कॉमान मिश्टलेट इस बियर ग्रीन लीवज बट इट इज रूटलेस पैरसाइटिक प्लांट विसकम यानि या विसकम एक पौदगा नाम विसकम सामान अमरवेल है यह एक अमरवेल है विसकम एक सामान अमरवेल है विसकम एक सामान अमरवेल है इट बियर green leaves but it is rootless parasitic plant यह यह हरी पत्तियों को सहन करता है लेकिन यह जड़ राहित पर यह भी पौदा है या अंसर सही है Sandalwood is Sandalwood is a heterotrophic plant यहां पर थोड़ी में स्प्रिंट हो गई इसकी spelling में H नहीं लग पाई है देखे स्पेलिंग है H E T E R O T R O P H I C यानि जो चंदन है वो एक परपोसी पौदा है It is rootless plant growing as partial parasites on the roots of host tree जो यहां यहां एक यहां मेजवान ब्रच यहां मेजवान ब्रच की जड़ों पर उगने वाला यहां मेजवान ब्रचों की जड़ों पर उगने वाला जड़ राहित पौदा है यहां सर सही है वैक्तिरियम has the ability of fixing air nitrogen into oxides of nitrogen वैक्तिरियम जीवानूम जीवानूम नाइट़ोजन आउकसाइड में नाइटरोजन आउकसाइड में वाईव नाइटरोजन को ठी करने की चमता होती है यहां सर गलत है अट्रिकुलेरिया एंड ड्रोसेरा और दा एक्जाम्पल और पेरासाइट प्लांट अट्रिकुलेरिया को हिंदी में कहते हैं ब्लेडर वोट्स और ड्रोसेरा को ड्रोसेरा को ड्रोसेरा प्रजीवी पौद्यों क्या उधारन है यह आंसर गलता है प्रजीवी पौद्यों के फॉर्म एपिचर लाइक इस्ट्रेक्चर घड़े के पौधे में पत्ती को घड़े की सरचना की तरह संसोधित किया जाता है यांसर सही है प्लांट्स ग्रोइंग इन टिर्जर्स फॉर एकृ में एक चेक्ती है व स्टे रैगे सत्थान में उगने बाले पौधे उधारण के लिए क्थी ऊधारण के लिए केक्ती यानिकि नाग्फणी में हरा रंग का मासल यानि फिलेसिमिस होता है मासल मासल तना होता है मासल, फिलेसिमिस मासल कहते हैं और गुद गुदा भी कहते हैं यानि कि इसमें मासल तना होता है इस simple form of sugar during photosynthesis is called glucose प्रकास संसिलेशन के दोरान photosynthesis कहते हैं प्रकास संसिलेशन प्रकास अंसलेशन के द्वारान बनने वाली चीनी का एक सरल रूप ग्लुकोज कह लाता है थैंक्स